हलो फ्रेंड्स संगीतास किचन में आपका स्वागत है हमारी चेनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिखाया गया लाल सब्सक्राइब बटन दबाए और लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाए आज हम बनाएंगे चोकोलावा केक इसके लिए मैंने यहां पर हाइडेन सिक बिसकेट लिए है कोई भी चोकलेटी बिसकेट ले सकते है और मैंने यह चोकलेट लिए मिल्क कमपांड आप कोई भी चोकलेट ले सकते है और दूद बेकिंग पाउडर और ग्रीस करने के लिए ओईल हम एक पेन में ये मैंने चोकलेट लिए वो डालेंगे और एक चम्मच पानी डालेंगे अब हम गैस को अन करेंगे और इसके ऊपर हम ये चोकलेट रखके मेल्ट करेंगे ये देखे हमारी चोकलेट मेल्ट हो रही है ये देखे पूरी मेल्ट हो गई है अब हम गैस को आफ करेंगे और इसे दो मिनिट चलाएंगे अब हम इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे और हम तब तक क्याक की तयारी कर लेंगे अब हम ग्राइंडर में इसे पीस करके डालेंगे और इसे क्रस्ट कर लेंगे पाउडर बना लेंगे ये हमने पाउडर बना लिया है अब हम इसमें दूद डालेंगे और केक्षे साब बेटर बना लेंगे थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे झाल झाल हमें एक कम में थोड़ा कम दूद लगाए अब हम पांच मिनिट इसे टक्के रख देंगे अब मैंने यहां पर इस तरह की कटोरी लिए अब हम इस पर ओईल लगाएंगे इस तरह पूरी कटोरी में हम ओईल लगा देंगे और उपर से बटर पेपर और इसे भी हम ओईल से ग्रेज कर लेंगे इसी तरह हम तीन कटोरी रेडी करेंगे एक पेन में हमने नमक को घरम करने रख दिया है यह देखिया हमारा बेटर थोड़ा सा थिक हो गया है तो हम थोड़ा हम दूद डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे और हमने जो बेकिंग पाउडर लिये यह हमने हाप चमची बेकिंग पाउडर लिया है वो डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे यह देखिया हमने ऐसा बेटर रेडि किया है अब हम यह कटोरी में डालेंगे अब हम थोड़ा सा टेट करेंगे और हमने जो यह चोकलेट ट्रेडि करके रखी है उसमें से इस तरह से चोकलेट लेके इसका हम बॉल्ड रेडि करेंगे और यह हम बीच में इसे हम डाल देंगे अब हम केक पेन में एक स्टेन रखेंगे और इसके उपर हम यह कटोरी रखेंगे और इसे ढखन लगा के दस से पंदरा मिनिट बेक करेंगे मेडियम आज पे हमें पंदरा मिनिट हुए हैं यह देखे हमारा लावा के बेक हो गया है अब हम गैस को ओफ करेंगे और इसे निकाल लेंगे अब हम चपू से थोड़ा साइड में थोड़ा साई करेंगे बहुत ज्यादा नहीं करना वरना केट को टर्च नहीं करना और इसे दीस में पटाएंगे उपर से हम बटर पेपर निकालेंगे अब हम कट करेंगे यह देखे रेडी है लावा केक किस्पस में बनाएं लावा केक बिस्कित में से अगर आपको हमरा विश्च पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद